Hello guys, welcome to back my channel. कैसे हैं? I hope कि आप सब ठीक होंगे। सो गाइस, थोड़ा मैं ए, मैंने आज मैं बात करने वाली वाली हूँ bleach के बारे में। bleach से रिलेटेड वीडियो शेयर करने वाली हूँ कि bleach कैसे करें और कैसे करना बेस्ट होता है कि हमें नुकसान ना करे, और मेरा यूज पर्सनल तरीका क्या है यूज़ करने का, और then उसके बाद इसके फ़ायदे या नुकसान क्या है, तो वो चीज़ मैं शेयर करने वाली हूँ। और गाइज़, मैं इस टाइम इतना ठंडा लग रहा था, शाम का टाइम है, तो मैं यहाँ छत पे बैठकर वो भी खटिया पे वीडियो बना रही हूँ बैठ कर के। तो ठंड लग रही थी तो मैंने टोपी और शॉल डाल लिया है। तो मैंने और मैंने कोई मेकअप वेकअप नहीं किया था, किया है। और तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज़ देखिए, bleach जो है, bleach का इस इस टाइम आज के समय में इतना ज़्यादा डिमांड है कि सबको गोरा होना है, सबको सुंदर दिखना है, और वो भी कम पैसे में अगर ग्लो मिल जाए तो इससे बेटर क्या हो सकता है। तो और सबसे अच्छा बे, बेटर ऑप्शन सबको क्या लगता है, bleach. इंस्टेंट ग्लो चाहिए, तुरंत ग्लो मिल जाएगा तो bleach सब लाते हैं। और bleach की इतना ज़्यादा डिमांड हो गई है मार्केट में कि पूछो मत। वैसे bleach कोई अगर आप सही तरीके से यूज़ करेंगे तो कोई भी प्रोडक्ट नुकसान नहीं करेगा, कोई भी प्रोडक्ट अगर गलत तरीके से यूज़ करेंगे तो पक्का नुकसान करेगा। क्योंकि हर एक, चाहे कोई कितनी भी अच्छी चीज़ हो, हर चीज़ की एक, हर चीज़ में या चाहे इंसान हो, अगर अच्छाई भी है तो बुराई भी रहती है। और एक लिमिट होता है किसी चीज़ का, अगर उसे आप लिमिट से ज़्यादा लिमिट क्रॉस करोगे तो वो आपको उसका उल्टा रिज़ल्ट मिल सकता है, गलत। और एक लिमिट में रह के तो वो आपको अच्छा रिज़ल्ट देगा। तो वैसे ही है। तो एक किस्सा याद आ रहा है, मैं आप सबसे शेयर कर रही हूँ। तो एक लड़की थी, वो उसको गोरा होने का इतना ज़्यादा क्रेज़ था, तो उसको जैसे कि बाकी लोगों से सुंदर दिखना और गोरा होना क्रेज़ हर लड़की को रहता है। तो उसको और एक लिमिट रहता है, पर उसको जैसे हद हो गया था उसको, वो इतना, उसको जब पता चला bleach करने से ग्लो आता है और चेहरा साफ हो जाता है, ग्लो आ जाता है, तो वो इतना ज़्यादा पागल हो गई। तो वो ना क्या करती थी, महीने में कई बार bleach यूज़ कर लेती थी। और मैंने अपने आँखों से देखा, एक दिन bleach करते, कभी bleach सामने नहीं करती थी, चोरी से करती थी, पर एक बार मैंने देखा bleach यूज किया, फिर उसके दूसरे तीसरे दिन फिर bleach किया, मतलब कि दो दिन भी नहीं बीता, तीसरे दिन भाई कितना गोरा होना है। और बाकी bleach करते करते तो इतना तो साफ़ हो गया, बाकी ये जो सब था, बाकी बॉडी सब ब्लैक, फेस बस साफ था। तो उससे भी सबको कि भाई ऐसा क्या लगाती हैं कि इनका इतना ही साफ और बाकी सब काला है। तो तो मैं नुकसान की बात कर रही हूँ, उसके फ़ायदे या नुकसान क्या है bleach के। तो नुकसान फिर ये होता है कि उसका जो फेस रहता है करते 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 एकदम ऐसा बना देता है, इतना डार्क, और जैसे लगता था कि कोई चेहरा जैसे जला दे उस टाइप का फेस लगने लगता था जब वो रिएक्ट करता था ज़्यादा यूज करने की वजह से। कर तो थोड़ा साफ़ हो जाता था तो उसको तो अच्छा लगता था, पर जो जब उसका गलत रिज़ल्ट फेस पे दिखने लगता था तब वो परेशान हो जाती थी। जब तक फेस पे कुछ ट्रीटमेंट या यूज कुछ ना करे तब तक वो ठीक नहीं होता था, फिर bleach अवॉइड कर देती थी। फिर धीरे धीरे जब चेहरा सही हो जाता तो फिर वही कंडीशन, और आज भी वही है अभी भी। और ये चीज़ होता है कि अगर आप ज़्यादा bleach करेंगे तो आपके फेस को एकदम जला देगा। और वो यूज़ करती थी तो उसमें वो केमिकल वाला नाइट क्रीम भी यूज़ करती थी और bleach भी यूज़ करती थी, तो वो बहुत गलत असर कर देता था चेहरे पे, दोनों का रिएक्शन। तो बोलने में मेरा सांस फूलने लग रहा है, तो पर आप किसी को कह नहीं सकते, बता नहीं सकते। बताओगे तो आजकल ये है, लग रहा है मैं साफ दिख रही हूँ, मैं गोरी दिख रही हूँ, इसी से जलन हो रहा है, ऐसा कुछ दिमाग में सबके आने लगता है, इतनी ज़्यादा गलत फहमी। तो इसलिए सब छोड़ दिए। और सब कहे यार कितना, यार कितना वो करती, फिर जब चाहे तब तो यार क्या लगाती, इतना वो हो गया, बस इतना ही साफ है, बाकी सब काला है। फिर उसके बाद सब जब चेहरा वो हो जाता था तब छुपाते फिरती थी, ये आई तो इनका चेहरा लग रहा है कि एकदम से, गांव में होता है ना सब ऐसे बात करते हैं कि यार क्या लगाई कि इसका चेहरा तो जैसे लग रहा है कोई जला दिया हो, ऐसा रिएक्शन करता है bleach अगर गलत तरीके से यूज़ करो या गलत कोई चीज़ एक लिमिट से ज़्यादा यूज़ करो तो। मेरे बताने का मकसद ये था। और सबकी बाकी अपनी मर्ज़ी, कोई कैसे भी यूज़ करे मुझे नहीं, पर मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ और बाकी आप सबको जैसा ठीक लगे आप वैसा कर सकते हैं। तो ये था। और bleach गाइस मैं बता दूँ, महीने जब भी यूज़ करिए महीने में एक बार यूज़ करिए।
ज़्यादा से ज़्यादा महीने में एक बार यूज़ करिए और ज़्यादा अवॉइड कर सकते हैं तो और अच्छी बात है। और जितना ज़्यादा आप skin care पे ध्यान दीजिए और नेचुरल चीज़ें, सॉरी नेचुरल चीज़ें यूज़ करिए, वो ज़्यादा बेटर आपकी स्किन को हेल्दी रखेगा। तो कभी कभी शादी या पार्टी में जाना हो तो थोड़ा ग्लो चाहिए रहता है इंस्टेंट सबको, तो कैसे यूज़ करना है और वो मैंने वीडियो में दिखाया है, तो आप उस तरीके से यूज कर सकते हो। वो मेरा पर्सनल, मैं उस तरीके से यूज कर सकती हूँ, यूज करती हूँ और वो वैसे यूज करने से आपके चेहरे पे उतना असर भी नहीं पड़ेगा, गुल हाँ सॉरी तो असर नहीं पड़ेगा। तो आप, मैं जैसे दिखाया मैंने, आप वो ऐसे एक बार यूज कर करके <clears throat> यूज करके देखिए और अगर सही लगता है आपको तो उस तरीके से यूज करिए और नहीं सही लगता है तो आप फिर अपने तरीके से यूज़ करिए। और पर जैसे मैं यूज़ करती हूँ बेस्ट तरीका लगता है मुझे यूज़ करना। तो I hope कि आप सबको वीडियो समझ में आया हो और, और अच्छा भी लगा हो और आपके के, आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा हो। अगर ज़रा सा भी हेल्पफुल हो तो प्लीज़ गाइड गाइस कमेंट में ज़रूर कमेंट करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और लाइक करिए। अगर जो नए हैं चैनल पे, प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइए और, और भी वीडियो मेरी आए तो आप सबके पास नोटिफिकेशन पहुँचे जो लोग नए हैं तो प्लीज़ कृपया करके आप सब सब्सक्राइब कर लीजिए। और जिन्होंने सब्सक्राइब पहले से ही कर लिया है तो उनको दिल से धन्यवाद। बस गाइस थोड़ा लाइक भी कर दिया करिए और कमेंट भी कर दिया करिए। अगर वीडियो अच्छा भी नहीं लगता तो भी कुछ तो अपना बताया करिए कमेंट में। तो आप सब वीडियो देखिए, मिलते हैं फिर अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye, thanks for watching and lots of love. अगर गाइस कुछ छूट गया हो तो आप कमेंट में मुझे बता दी दीजिएगा।
इतनी क्वांटिटी है और
सो गाइज़ तो मैं यहाँ पे फेम का bleach ले रही हूँ। पहले तो तीस रुपये में आता था, अभी ये महंगा हो गया है।
इसमें जितना है।
तो मैं यहाँ पे ए, पूरी क्रीम में हाफ एक्टिवेटर मिक्स करूँगी और इस डिब्बे में आधा ही एक्टिवेटर था, पर मैं पूरा उसमें आधे का आधा मैं मिक्स करूँगी। तो इतना मैंने बचा लिया है, आपको गाइस पूरा नहीं मिक्स करना है। और then उसके बाद मेरा यही राज था जो मैं बताना चाह रही थी। तो मैं यहाँ पे bleach में गुलाब जल मिक्स करूँगी और जितना मुझे ज़रूरत है उतना ज़्यादा मिक्स करूँगी गुलाब जल। गुलाब जल क्या है गाइज़, आपको ग्लो भी मिलेगा। आप ये मत सोचिए गुलाब जल मिलाने से आपका फेस पे कोई ग्लो नहीं आएगा, बिल्कुल आएगा। और गुलाब जल आपके फेस को ठंडक पहुंचाएगा और आपके स्किन को बिल्कुल जलने भी नहीं देगा। आप एक बार इस तरीके से ट्राई करिएगा और आपकी जो bleach की क्वांटिटी भी थोड़ी बढ़ जाती है। तो मैं यहाँ पे अपने हेयर को अच्छे से ये बन बना के एक जगह सिक्योर कर लूँगी और then उसके बाद एक ब्रश की हेल्प से मैं bleach को लगाऊंगी। उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद लगाऊंगी और देखना, देखिए कितना पतला लेयर मैं लगा रही हूँ। और आपको इसी तरीके से लगा लेना है। आप चाहे तो हाथ से भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे ब्रश से थोड़ा टाइम लग रहा था तो मैं फटाफट मैं हाथ से ही लगा लूँगी। और इसमें स्पैचुला भी मिलता है, तो मैं अपने पूरे फेस पे ऐसे लगा लूँगी गाइस। Then उसके बाद मैं पंद्रह मिनट के लिए जितना उसमें दिया है, उसमें एक डायरेक्शन भी मिलता है जिसको आप पढ़ के भी bleach कर सकते हैं और उसको कितने टाइम तक रखना है ये भी दिया रहता है निर्देश, तो आप उस चीज़ को पढ़ के भी bleach यूज़ कर सकते हैं। पर मेरा अपना तरीका ये नया है कि मैं इसमें bleach करते टाइम उसमें रोज़ वाटर मिक्स करती हूँ और आपको उसमें कहीं यूज़ रोज़ वाटर डालने के लिए लिखा नहीं मिलेगा। और ये मेरा अपना पर्सनल है और गाइज़ मुझे कोई भी नुकसान नहीं होता है, बाकी बल्कि ग्लो आता है अच्छा। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिए, फिर मुझे कमेंट में आके खुद मेरे वीडियो पे कमेंट करके मुझे बताइए। तो यहाँ मैं पंद्रह मिनट तक छोड़ दूँगी। Then पंद्रह मिनट हो जाने के बाद मैं यहाँ पे क्लीन कर रही हूँ। हल्के हाथों से करना है गाइज, लग रहा है पर मैंने हल्के हाथों से, तो देखिए ग्लो पहले से आपको ग्लो दिख रहा होगा। चेहरा मेरा पहले से थोड़ा ग्लो हो गया, ग्लो आ गया पहले से, तो आप देख सकते हैं। तो I hope कि आप सबको मेरा यूज़ करने का तरीका पसंद आया अगर हो, पसंद आया हो तो गाइस प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे वीडियो के नीचे। आप इस तरीके से ज़रूर एक बार यूज़ करिएगा और यूज करने के बाद आप मुझे आके बताइएगा। Then उसके बाद मैं मॉइस्चराइज़र लगा लूँगी, क्योंकि उसमें मॉइस्चराइज़र नहीं मिलता है छोटे पैक में, तो मैं यहाँ पे अलग से मॉइस्चराइज़र लगा लूँगी। मैं यहाँ पे टोनर लगाना पहले भूल गई, पहले आप टोनर लगाइए, then उसके बाद मॉइस्चराइज़र लगाइएगा। और मैं उसी टाइम अपने हाथ वाथ में भी लगा ले रही हूँ। तो I hope कि आप सबको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर।